Hi viewers, welcome back to my channel, friends, यह दिखिए, आज हम यह cap बनाना सिखेंगे, तो बहुत ही pretty सी cap है, इसको ladies या gents दोनों wear कर सकते हैं, तो यह full size की cap है, तो adult age में कोई भी इसे ले सकता है, full size की cap है, तो दिखिए, इसके लिए हमने इसके दो part already upload किये हुए हैं, तो एक तो इसका यह border का, हमने प बनता है, तो यह वाला जो portion है, किस तरह से हम बने, तो वो हमने पहले part में आपको already बताया हुआ है, तो इसके साथ, जो cap है, जब आप इसे पहनेंगे, इस तरह से double उपर से flip आएगा, तो वो ऐसे नीचे नहीं जाएगा, तो ऐसे ही उपर की side रहेगा, तो इसी के साथ यह pattern का part है, यह भी हमने already upload किया हुआ है, इसको भी आप नीचे description box में दोनों videos के link दिये हुए है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं, तो इसकी जो length है, वो complete हो चकी है, अब उपर इसकी किस तरह से decreasing की जाए, और उपर complete इसका look किस तरह से बनेंगा, वो आज हम आपको तो देखे, इसकी पहले measurement देख लेते हैं, तो इसको देखे, हमने इसका border जो है नीचे से, वो approximately 3.5 inches बनाया है, और उपर का जो part है, यह साड़े 5 inches के लगबख है, और अगर इस flip, यह आप अपने इसाप से जितना भी रख सकती हैं, तो total जब flip को इस तरह से करेंगे, तो ज इसकी अब length रहेगी, यह हम आपको बता देते हैं, कि यह total length जो है, यह 7 inches तक रहेगी, 7 inches के बाद हम इसकी उपर से इसके फंदे घटाना स्टार्ट करेंगे, 7 inches तक आप इसे बुन सकती हैं, तो इस तरह से आपने इसका border बनाना है, तो जब flip को इस तरह से करके देखेंगे तो थोड़ा सा इसको निचे से बनाना स्टार्ट करेंगे, ताकि निचे से यह वला जो portion है वो दिखाई ना दे, इसलिए थोड़ा सा इसको इस तरह से बनाएंगे, कि यह इसका half जो flip का रहेगा, यह इतना half, इसको हम border के साथ बनाएंगे, और half इसके pattern के साथ बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बन जाएगा तो चलिए अब बनाना स्राट करते हैं इसको तो इसके लिए हमने जो है वो वर्तमान की 3-ply यान को यूज किया है ये दिखिए ये 3-ply wool हमने यूज की है ये थोड़ी सी पतली यानि के बारीक wool है तो 3-ply wool है ये दिखिए तीन धागी है ये वर्तमान की wool है ब्लू बैल की और इसके साथ हमने ये 10 नंबर की नीडल यूज की है तो अगर ये थोड़ी सी मोटी रहती तो फिर हम 9 नंबर की नीडल से इसको बनाते तो इसलिए हमने 10 नंबर की नीडल यूज की है क्योंकि ये थोड़ी सी पतली है और थोड़ी सी थिक भी बनती है 10 नंबर की नीडल के साथ तो अब देखिए अब इसको हम बनाएंगे अब हम ये सीडी साइड कंप्लीट करके रॉंग साइड में उल्टी साइड में आ गए है तो यहां से हम इसके फंदे घटाना स्टार्ट करेंगे तो अब देखिए यहां पर ये जो पैटर्न है आप अच्छे से पहले सीख लीजिए उसके बाद ही आगे इसको बनाना स्टार्ट कीजिएगा तब ही आपको ये अच्छे से समझ में आएगा किस तरह से हम इसको बनाएंगे अब देखिए साइड में इसके दो फंदे हैं इसका एस्टिच उतार के लेती हैं एक साथ में बुन कर लेती हैं तो अब इन फंदों को हम ये देखिए इसको हम ऐसे उतारेंगे दोनों फंदों को और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बुन देंगे सीधा बुनते हुए और बाक्की का pattern हम डालते हुए ही बनाएंगे, pattern को छोड़ना नहीं है, pattern को follow करते हुए ही इसको हम सारी cap को गुनेंगे नागा पीछे करेंगे फिर से ये दो सीधे फंदे हैं तो फिर से इनको स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे तो एक एक फंदा हमारा यहाँ पर डिक्रीज होता जाएगा पिर से दिखिए चाहिए आप इस तरह से आगे की साइड से भी दो फंदों का एक फंदा बना सकते हैं चाहिए पिछे की साइड से गुन लीजिए एक ही बात है तो ऐसे ही यह दिखे पैटर्न को डाल दे हुए हम यह सारी रोग उनकर कम्प्लीट कर लेते हैं कि अबस्टाइब प्राइब तो बात हैं अब दिखिए ये लास्ट के भी दो फंदों का एक फंदा बना देंगे आगे की साइड से तो यहाँ पर हमारे एक-एक फंदा हमने डिक्रीज कर दिया है तो टोटल हमारे ये 121 फंदे थे तो एक-एक फंदा हमने सेंटर में चो दो-दो फंदे थे उनका एक एक फंदा हमने बना दिया है अब देखिए हम सीधी साइड में आ गई है तो यहां पर हमारे एक फंदा रह गया है दागा पीछे करेंगे यह पेटरन को डालेंगे हं और सेंटर में यह एक उल्टा फंदा है अब दिखें इसको कैसे करेंगे पहले slip कर लिया है उस फंदे को ऐसे ट्वेस्ट कर लेंगे अब ये वाला जो center का फंदा है इसको हम ऐसे आगे की side से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे यहां पर एक फंदा हमारा कम होजाएगा ये बाला फंदा सीधा बुन देंगे इन अगए यह उल्टा फंदा बुन लेंगे फिल पीछों धागा पीज़े यह दो फंदे है इंनको ट्वेस्ट करेंगे एक फंदा सीधा बुन लेंगे तो चाहिए आप इसके साथ दो फंदों का एक फंदा बुन लीजिए चाहिए दूसी साइड से यहां पर हमारा कम हो जाएगा तो यह एक एक फंदा इस तरह से करते हुए जाएंगे एंड तक जितने भी फंदे हैं सेंटर का एक एक फंदा हम डिक्रीज करतेंगे अब दिखिए रॉंग साइड में आ गए हैं तो यहां पर हम सेंटर का एक फंदा डिक्रीज करते गए थे अब तीसी साइड है रॉंग साइड तो फिर से इसको स्लिप कर लेंगे धागा आगे लाएंगे अब देखिए यह हमारे पास चार उल्टे फंदे हैं तो अम हम यह आख वाला जो उल्टा फंदा है इसको सिंपली उल्टा बना लेंगे और ये सेंटर के दो फंदों का एक व्था अ हूँल्टा बनाएंगे यह व्लान फंदा भी उल्टा ही उल्टा ही ठागा पीछे अभर की सेम में सारी रउंग कर ंप्लीट करेंगे झाल झाल अब दिखिए चौथी रो है और सीधी साइड में आ गए है तो अब ये वाला फंदा स्लिप करके ले लेंगे फंदा है थागा पीछे लेकर चाहेंगे यहां पर हमारे पास दिखिए तीन फंदे हैं तो इसको हम कैसे करेंगे पहले ये वाले दोनों जो फंदे हैं इनको हम द तरह से ट्वेस्ट कर लेंगे अ जो इसको आगे लाएंगे ये वाला फंदा हम सीधा पून लेंगे और इस उपनदी को आगे की साइड नों का एक इस तरह से हमारा ये पैटर्ण भी बनता जाएगा धागा आगे उलटा फंदा उलटा बनेंगे फिर ये तीन पंदे हैं इ दूसरा फंदा आगे लाएंगे और आगे की साइड से पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, और आगे की साइड से ये एक फंदा है, ये वाला फंदा, दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, सीधा बुनते लिए, फिर एक फंदा उल्टा धागा पीछे, दो फंदे राइट टू लाफ टेस्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, तो ऐसे ही इस सारी रोगों भी बुनकर कम्प्लीट कर लेते हैं, अब दिखिए, पांच मीरों है, यह हम उल्टी साइड में आ गए हैं, डिक्रीजिंग करने की यह पांच मीरों है, तो अब हम यह वाला फंदा तो ऐसे ही उतार लेंगे, धागा आगे लाएंगे, यह दो उल्टे फंदे हैं, दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, वाला फंदा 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 बुनेंगे, प्रिया सीड़ा फंदा दो फंदों का एक फंदा फंदा पूंते वे दिखे सीधी साइड में आ गई हैं तो अब हम फिर से यहां पर देखे किस तरह से करेंगे इसको तो ऐसे ही उतार लेंगे साइड वाले फंदे को धागा पीछे करेंगे अब यह जो हमारे फंदे हैं एक सीधा एक फंदा तो इनको दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे इसको प्रेसंदे बना लेते हैं आप अब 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 तब दिखें यहां पर 2,4,6,8,10,12,14,16 और अब इनको हम नहीं खटाएंगे तो इसको हम एक साथ ही बाइंड आफ कर देंगे तो यहां पर दिखें यह सारे फंदे हम यहां से धागे को काटेंगे और इन सभी फंदों को निडल पर ले लेंगे दिखे इस तरह से नीडल पर डाल लेंगे थागे को थोड़ा सा लबबा ही रखेंगे क्योंकि इसी के साथ स्टिचिंग करेंगे अब ये सारे फंदे हम यहां से हम भून रहे थे इसी साइड से ही सारे फंदे ऐसे नीडल पर ले लेंगे तो अभी हमने ये नीटिंग नीडल में से इनको नहीं उतारना है क्योंकि इनको दो बार हम इसमें से गुजारेंगे थागे को तो एक बार ही हम एक बार इसको निकाल लें जब जबारा से धागे को डालेंगे तो फिर हम इसको डॉप कर देंगे नीडल में से इस तरह से सारी फंदे हमने एक बार धागे में से गुजार लिए हैं अब दूसरी बार फिर से इसको निकालेंगे दो बार इसको हम राउंड तू राउंड लेंगे तो अब हम यह नीडल में से उतारते जाएंगे इस तरह से अब इस तरह से फिर से इसको हमने में लिए तोदा सा ये पखका हो जाता है इस लिए इसको दोबार निकालते हैं अब थोड़ा सा टाइट करके इनको हम बांदेंगे यहाँ पर ऐसे एक नॉट लगा लेंगे दिखे इस तरह से यह परफेक्टली जो उपर से शेफ आएगी तो अब इसको हम सिलाई करेंगे तो जैसे भी आप स्टिच करते हैं वैसे ही आप इसको सिल सकते हैं या इस तरह से जैसे मैं सिल रही हूँ ऐसे भी सिल सकते हैं या जैसे भी आप जिस भी मैथर से इसको बनाते हैं वैसे ही बना सकते हैं तो बिल्कुल छोटे छोटे स्टेप लेते हुए इसकी हम कर लेंगे कि अगर देखिए इसको हम यहां तक जो है वह सिल लेंगे फिर इसको यह वाली जो स्टिचिंग करेंगे वो यहां से अंदर की साइड से करेंगे क्योंकि जब फिलिप ऐसे उपर को आएगी तो इस साइड में हमारी स्टिचिंग नहीं होनी चाहिए तो यहां तक तो हम यह अंदर की साइड से स्टिचिंग करेंगे और यहां से बाहर की साइड से करे यहां तक हमने stitching कर दी है तो यह वाला जो portion है यहां तक बिल्कुल इसको perfectly हम match करते हुए stitching इसकी कर देंगे फिर दूसरी साइड से कैसे stitching करेंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ यहां तक हम इसकी stitching कर देंगे तो अब इस थागे को हम यहीं पर छोड़ देंगे अभी कट नहीं करेंगे तो अब हम क्या करेंगे यह हमारी सीधी साइड ही है तो यह वाला जो flip है इस तरह से करके बाहर की तरफ आएगा तो एक बार इसको हम cap को उल्टा कर लेंगे और यह जो हम हमने धागा छोड़ा हुआ है इसी के साथ ही इसकी stitching करेंगे तो दिखिए पहले इसको डाल लेंगे और पहले इसको अच्छे से यहां से stitch करेंगे स्टार्टिंग से इसको मिला कर stitch करना है जो दिखिए ऐसे यह edges अच्छे से मिल जाने चाहिए आपस में ताकि पता न चले कहां से हमने इसकी सिलाई की है यह दिखिए इस तरह से इसके edges बिल्कुल एक साथ मिलाकर stitch करेंगे अब इसकी stitching जो है यह हमने यह दिखिए इस side में हमारी जो stitching है यह ऐसे करके आएगी तो यह वाली stitching हमारी perfectly होनी चाहिए जैसे हमने सीधी तरफ से करते हैं वैसे ही इस तरफ से करेंगे क्योंकि जो सिलाई भी गरा रहेगी फिर दूसरी side आ जाएगी एक step इस side से उठाएंगे यह जो side में chain बनी हुई है और एक बार इस side से इस chain को उठाएंगे तो दिखे थोड़ा सा इसको टाइट कर देंगे तो यह इस तरह से बिलकुल नीट इसकी stitching हो जाएगी तो दिखे इस सुनदर सी कैप बनी है तो ये free size cap है तो कोई भी इसे easily carry कर सकता है बहुत ही प्यारी सी cap पनकर ready हुई है और इसकी full measurement ये देखिए 8 inches जो है वो पनकर ready हुई है तो friend तो चलिए फिर आप भी से बनाइए और हमें बताइए कि आपको हमारे patterns कैसे लगते हैं अगर आपको हमारे patterns अच्छे लगते हैं तो हमारे channel को like करना, share करना और subscribe करना मत पूलें तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नएने से projects लेकर दबता के लिए बबबफेन